जय जय शनिदेव मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी, हाजिर हैं आपका राशिफल लेकर। बात करेंगे रविवार 2 जून आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जान लेते हैं। आज रविवार 2 जून 2024, ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के तेईस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बज के पंद्रह मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा मीन राशि में रहेंगे सुबह एक बज के चालीस मिनट तक, उसके बाद मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करेंगे आज के मुहूर्तों के बारे में, तो आज ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के दो मिनट से चार बज के तैंतालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के बावन मिनट से बारह बज के सैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के अड़तीस मिनट से शाम तीन बज के तैंतीस मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा ग्यारह बज के छब्बीस मिनट रात से लेकर दूसरे दिन तीन जून को बारह बज के पचपन मिनट सुबह तक। साथ ही आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है एक बज के चालीस मिनट आधी रात से लेकर तीन जून को पाँच बज के तेईस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट से शाम सात बज के पंद्रह मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब बात कर लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज आप अपने संतान की कुछ गंदी आदतों को लेकर परेशान रहेंगे, जिस कारण आपको उन्हें डांटना भी पड़ सकता है। आप किसी योजना को लेकर कोई महत्वपूर्ण कदम उठा सकते हैं, जिसमें यदि आपने पार्टनरशिप में किसी काम की शुरुआत की थी तो उसमें पार्टनर की पूरी निगरानी बनाकर रखें। आपको किसी नए घर, मकान, दुकान आदि की खरीदारी करना अच्छा रहेगा, लेकिन आप कुछ नए लोगों से मेलजोल बहुत ही सोच विचार कर बढ़ाएं, क्योंकि उनमें कुछ आपके विरोधी भी शामिल हो सकते हैं। राजनीति में कार्यरत लोग महिला मित्रों से आज के दिन बहुत सावधानी बरतें, नहीं तो उनके साथ उन्हें धोखा दे सकते हैं या फिर उनके ऊपर कोई आरोप लग सकता है। साथ ही कार्यक्षेत्र में आपको आज अपने नए कामों को बेहतर बनाए रखने के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज के दिन आपके लिए बहुत ही सोच विचार कर चलने के लिए रहेगा। आपको किसी पुराने लेन देन को चुकता करना होगा। प्रॉपर्टी डीलिंग का काम कर रहे लोग यदि किसी डील को पार्टनरशिप में फाइनल ना करें, नहीं तो उनके उनको धोखा मिलने की संभावना है। आपको अपने पिताजी की कोई बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन फिर भी आप उनसे कुछ नहीं कहेंगे। जो जातक नौकरी को लेकर परेशान चल रहे थे वह कहीं और अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी पार्ट टाइम कार्य करने की योजना भी बना सकते हैं। मकर राशि के दोस्तों, कार्य क्षेत्र में आपको अच्छी तरक्की करते देख आपके विरोधी आपके ऊपर हावी होने की पूरी कोशिश करेंगे और व्यापार में आपको कोई निर्णय लेने से कोई बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है और परिवार में कोई आपके खिलाफ षड्यंत्र भी रच सकता है। यदि कोर्ट कचहरी से संबंधित किसी मामले को लेकर आप परेशान चल रहे हैं तो आपकी वह परेशानी भी दूर होगी। संतान आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश भी करेगी। साथ ही आज का दिन आपके लिए किसी नई प्रॉपर्टी खरीदारी के लिए अच्छा रहेगा। आपको अपने किसी काम को लेकर अपने साथियों से बातचीत करनी होगी, तभी वह आपका काम पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। साझेदारी में यदि आपने किसी काम को किया है तो उसमें पार्टनर के साथ लिखा पढ़ी करके आगे बढ़ें, वही आपके लिए अच्छा रहेगा और बेहतर होगा। नौकरी में कार्यरत लोग अपने कामों पर पूरा फोकस बनाए रखें, नहीं तो गलती आपसे आज के दिन हो सकती है। आपको किसी पैतृक संपत्ति संबंधित मामले में अपने वरिष्ठ लोगों से, खासकर अपने पिताजी से बात करनी चाहिए, उनसे सलाह लेना चाहिए, उसके बाद ही कोई निर्णय लेना चाहिए। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन मकर राशि के जातकों के लिए कई मामलों में कुछ परेशानी भरा भी हो सकता है। आपको अपने दोस्तों और परिवार के साथ भी कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए बेहतर होगा कि आज आप वाणी और क्रोध दोनों पर कंट्रोल बनाए रखें। आपको अपने कामकाज में धैर्य और सहनशीलता बनाए रखने की भी आज बहुत ज़रूरत होगी, क्योंकि मानसिक भटकाव की वजह से आज काम में आप विशेष रुचि नहीं दिखाएंगे और आपसे गलती होने की संभावना भी बन रही है। आर्थिक मामलों में आपको अति उत्साहित होकर कोई भी निर्णय लेने से बचना चाहिए। लव लाइफ के मामले में आज का दिन आपके पक्ष में दिखाई दे रहा है। आपको आज प्रेमी के साथ रोमांटिक शाम बिताने का मौका भी मिल सकता है। साथ ही आज का दिन आपके लिए किसी विशेष काम को करने के लिए रहेगा। यदि आप उसे लंबे समय से टाल रहे थे तो आपको उसे आज के दिन अवश्य करना चाहिए। आपकी संतान को कहीं बाहर नौकरी का कोई ऑफर आने से परिवार का माहौल बहुत बेहतर रहेगा। आप किसी से यदि कोई मदद मांगते हैं वह भी आपको आसानी से आज प्राप्त हो जाएगी। आप अपने बिजनेस में किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह अवश्य करें, यह आपके लिए बेहतर रहेगा। तभी आपको योजनाओं से अच्छा लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।